Hello everyone, welcome to all next exam. आज हम एक और महत्वपूर्ण टॉपिक करेंगे जो कि यहाँ से आपको एग्ज़ाम में देखने को मिल सकता है। bilatralexercise, सैन्य अभ्यास, यानी कि भारत की सेनाएँ किस किस देश के साथ किस किस नाम से bilatralexercise करती हैं, यानी कि सैन्य अभ्यास करती हैं, ये आप सभी को पता होना चाहिए। और ये यहाँ से क्वेश्चन मैक्सिमम टाइम पूछ लिया जाता है, ठीक है। और इनको एक जगह पे इकट्ठा करना थोड़ा टफ होता है, ठीक है। तो इसमें मैं कुछ आपको आपके सामने कुछ लिख के भी लाया हूँ और मैं कुछ आपको बताऊँगा भी, तो आपको सारी नोट करनी है एक जगह पे, आपको बहुत काम आएगी चाहे आप कोई भी एग्ज़ाम दो, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। है और इससे पहले सभी को पहले happy independence day, how's the जोश, ठीक है। जोश को कायम रखें क्योंकि एग्ज़ाम जो है वो आने वाले हैं भी, एक साथ सारे एग्ज़ाम हो जाएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं हमारी bilatralexercise. हिंदी में है क्योंकि हिंदी में ही ज़्यादा प्रेफर रहते हैं, क्योंकि ऐसे तो मैं भी इंग्लिश बैकग्राउंड से वो करता हूँ, लेकिन हिंदी में जो है वो इंग्लिश वाले ईजिली समझ आते हैं। तो ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है हमारा सिट मैक्स एक्सरसाइज। जो सिट मैक्स एक्सरसाइज है वो होती है भारत, सिंगापुर और थाईलैंड में, और इस बार उनका आयोजन कहाँ किया, हमारे अंडमान सागर में किया गया। और ये नेवी की एक्सरसाइज है <clears throat> जो बहुत इंपॉर्टेंट होगी, वो मैं आपको बता दूँगा, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है। अगला है बुल स्ट्राइक। भारत की खुद की तीनों सेनाओं के बीच में ये एक्सरसाइज होती है, बुल स्ट्राइक। सिटमैक्स, सिटमैक्स से याद रखना, ठीक है। एस आई से हमारा सिंगापुर, आई से हमारा इंडिया और टी से हमारा थाईलैंड, ऐसे याद रखना इसको, ठीक है। बुल स्ट्राइक ये अपनी भारत की तीनों सेनाओं के बीच में होती है। अगला हमारा द्रुजबहा, भारत और रूस और पाकिस्तान के बीच में होती है। और यार जो हमारे पड़ोसी होती है ना, उनकी भी कई बार पूछ ली जाती है। पाकिस्तान हो गया हमारा, बांग्लादेश हो गया, हमारा चाइना हो गया, उनकी पूछ ली जाती हैं, ठीक है। तो याद रखना है द्रुजबहा, द्रुजबहा 2020 का कहाँ हुआ, कब हुआ, किसके साथ हुआ, रशिया और पाकिस्तान के बीच, पाकिस्तान में हुआ। और ये हुआ उनकी थल सेना यानी कि आर्मी की सेना युद्ध अभ्यास है। मालाबार एक्सरसाइज मोस्ट इम्पोर्टेंट, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मालाबार एक्सरसाइज। एक तो इसमें इस, इसमें अभी तक ऑस्ट्रेलिया को इसमें शामिल कर लिया गया इस बार। यह पहले होती थी भारत, अमेरिका और जापान में हुआ करती थी, लेकिन इस बार इसको मालाबार को एक्सरसाइज में ऑस्ट्रेलिया भी शामिल कर लिया गया। कहाँ हुई? बंगाल की खाड़ी और अरब खाड़ी में, अरब सागर में ये एक्सरसाइज हुई। नौसेना की ये युद्धाभ्यास था, ठीक है। ये हमारे हिंद महासागर को प्रोटेक्ट करने के लिए ये अभ्यास शुरू करा गया था, ठीक है। और मालाबार तट कहाँ पे है? जो हमारा केरला वाला तट है ना, वो सारा मालाबार तट के नाम से जाना जाता है। और यहाँ पे थोरियम के दुनिया के सबसे ज़्यादा भंडार कहाँ पाए जाते हैं? हमारे मालाबार तट पे पाए जाते हैं। अगला है स्लाइनेक्स एट ट्वेंटी ट्वेंटी, स्लाइनेक्स जो है वो भारत और श्रीलंका के बीच में होता है, ठीक है, नौसेना का अभ्यास है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बोंगो सागर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बोंगो सागर ट्वेंटी ट्वेंटी, ये भारत और बांग्ला बांग्लादेश बांग्लादेश के बीच में होता है। बंगला बंगला बंगाल की उत्तरी खाड़ी में इसका एक्सरसाइज करवाई गई। अगला है जिमेक्स, जिमेक्स जो है जे से जापान, आई से इंडिया, जापान और भारत से युद्ध का युद्ध अभ्यास था, ये नौसेना का युद्ध अभ्यास था। नेक्स्ट हमारा इंदिरा नेवी, इंदिरा नेवी जो है वो भारत और रशिया के बीच में। अब इंदिरा नाम से इंद्र शक्ति होती है, इंद्र शक्ति, वो भी भारत और रशिया के बीच में होती है इंद्र शक्ति। मित्र शक्ति भारत और श्रीलंका के बीच में होती है। जो मैं बोल के भी निकल गया वो भी एक बार चेक कर लियो। इंद्र नेवी, नेवी मतलब नौसेना, इंदिरा मत, इंद्र से ज़्यादा हमारा भारत और रशिया के बीच में होता है इंदिरा। दस्तलिख भाई जो सेंट्रल एशिया वाले हैं उनके साथ भी एक्सरसाइज होती है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। दस्तलिख उज्बेकिस्तान, और ये कहाँ पे हुई, ये सबसे इंपॉर्टेंट, उत्तराखंड के रानीखेत में हुई है। अगला है हमारा पासेक्स, पासेक्स तो चलो चले रहते हैं, भारत और अमेरिका के बीच में हुआ, ये तो कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। ट्रोपेक्स भारतीय नौसेना का ही युद्ध अभ्यास है। अब सबसे इंपॉर्टेंट आ गया युद्ध अभ्यास एक और, ये भारत और अमेरिका के बीच में है। कहाँ पे हुआ? राजस्थान के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में इसका आयोजन हुआ। एम एम्बेक्स ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। कवच भारत की संयुक्त सेना का अभ्यास है Kavach. Ex exercise desert knight twenty one, ये कहाँ किसका बीच में? फ्रांस और भारत के बीच में हुआ। कहाँ पे वो? जोधपुर राजस्थान में हुआ। वायुसेना का ये युद्ध अभ्यास था। पासेक्स तो चलते रहते हैं ना। सिम्बेक्स भारत और सिंग, सिंगापुर के बीच में अंडमान सागर में नौसेना का अभ्यास है। इनको एक जगह पे लिख लिया वही। नेक्स्ट हमारा देखो पासेक्स ये भी हो गया, सिम्बेक्स भी हो गया, यह क्या गया कैरेट, कैरेट आ गया अमेरिका और बांग्लादेश के बीच में, ठीक है। ये इस टाइम ये मेरे आईडी से इस टाइम फर्स्ट टाइम हुआ था ये, तो ये इसलिए इम्पोर्टेंट हो गया है अमेरिका और बांग्लादेश के बीच में। कारट एक्सरसाइज बंगाल की खाड़ी में ये युद्ध अभ्यास नौसेना का अभ्यास हुआ था। आगे है कावकाज बहुराष्ट्रीय युद्ध अभ्यास, इसमें इसमें शायद इंडिया ने जाने से मना कर दिया था, ठीक है। कावकाज, कावकाज के कावकाज ऐसे था, ठीक है, इसको भी याद रखना। पास तो छोड़ो। नाइन्थ नेटिव फ्यूरी ट्वेंटी ट्वेंटी हमारे किस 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 के बीच में हुआ? अमेरिका और यूएई के बीच में हुआ ये नाइन्थ नेटिव फ्यूरी। इंद्रधनुष भारत और इंग्लैंड के बीच में होता है इंद्रधनुष। गाजियाबाद में स्थित वायु सेना स्टेशन में हिंडन में हुआ था ये। अगला है अजय वारियर, ये भी इंपॉर्टेंट है, भारत और इंग्लैंड के बीच में यूनाइटेड किंगडम में हुआ था ये, सेलिवरी मैदान में थल सेना का ही अभ्यास। अगला है सी गार्जियन, देखिए किस किस का सी गार्जियन, ये है चाइना और पाकिस्तान का, यानी कि नल्ला पाकिस्तान और चमगादड़ चीन दोनों का एक साथ का युद्ध अभ्यास था। और किसको डराने के लिए किया था? भारत के पश्चिमी तट पर किया था इन्होंने, ताकि जो है भारत को बता सके कि युद्ध अभ्यास होते क्यों हैं, कि अगर उस एरिया में कभी कॉन्फ्लिक्ट का माहौल बने तो वहाँ पे वो प्रोटेक्शन कर सकें, किस तरह से प्रोटेक्शन करनी है ना, इसलिए युद्ध अभ्यास होते हैं। प्रैक्टिस मतलब संप्रति नाइन ट्वेंटी ट्वेंटी, संप्रति भी बहुत इंपॉर्टेंट है बांग्लादेश और भारत के बीच में, मेघालय की उमरोई में, ठीक है। आयरन यूनियन, चलिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, यूएई और इसके बीच में है। इंद्र अभ्यास, देखो इंद्र मैंने आपको बोला था, इंद्रा होती है भारत और रशिया के बीच में। बबीना झांसी उत्तर प्रदेश और पुणे एवं गोवा में हुआ था, थल सेना का ही है। सूर्य किरण, सूर्य किरण नेपाल में, याद रखना नेपाल में, भारत और नेपाल के बीच में, ठीक है। हैंड इन हैंड भारत और चीन चाइना के बीच में होता है हैंड इन हैंड, ये भाई इंपॉर्टेंट है। मित्र शक्ति मैंने आपको बताया भारत और श्रीलंका के बीच में, ये सारे थल सेना के ही हैं, <clears throat> ठीक है, इनको याद रखना। नेक्स्ट हमारा भारत और यूरोपियन संघ के बीच में यू नेफोर अभ्यास, यू मतलब यूरोपियन यूनियन, ये आपको ऐसे याद रह जाएगा, ठीक है। भारत और जापान के बीच में होता है एफ वाई पी अभ्यास। कोऑपरेट अभ्यास भारत और थाईलैंड के बीच में, इंपॉर्टेंट है ये भी। वरुण, वरुण होती है, वरुण हो गया, गरुण हो गया, ये सारे फ्रांस के साथ होते हैं भारत के, ठीक है। वरुण हो गया, नेवी का ही है अरब सागर में। सैन्य खंजर है, खंजर होता है भाई, पूछते हैं भाई खंजर किसके बीच में? भारत और किर्गिस्तान के बीच में। कहाँ के वो बिश्केक में हुआ था ये, किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक, वहाँ पे इसका आयोजन किया गया था, भारत और किर्गिस्तान खंजर। लॉ पेरिस अभियान भारत और क्वाड, ये तो कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। शांतिर अग्रसेना भारत भूटान श्रीलंका बांग्लादेश, बांग्लादेश में हुआ था, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं है। वज्र प्रहार ये भी पूछ ली जाते कई बार, भारत और अमेरिका के बीच में। और ये हुआ कहाँ था ये देखो पहले, हिमाचल प्रदेश के बकलों में इसका हुआ था। बन गया ना करंट का न्यूज़, तो यही होता है वज्र प्रहार। यहीं से तो करंट आता है, ऐसा कोई खास करंट नहीं आता, बस यहीं से आता है जो मतलब जो हाईलाइटर रहते हैं। पूछ लिया जाएगा कि बकलो जो है वो कहाँ पे, कौन से स्टेट में प्रेजेंट है, तो लिख रहे हैं हिमाचल प्रदेश, वज्र प्रहार, प्रहार 2021, ठीक है। और आगे मैं कुछ करवाता हूँ आपको, एक इस टाइम का बिल्कुल करंट, करंट का करवाता हूँ। अल, अल मुहाद अल हिंद, क्या था? अल मुहाद अल हिंद, ये इस टाइम फर्स्ट टाइम हुआ किस किस के बीच में? इंडिया और सऊदी अरब के बीच में ये हुआ। एक्सरसाइज एलिफेंट होती है भारत और मंगोलिया के बीच में, इनको नोट करना है जो मैं बोल के निकल जा रहा हूँ, ठीक है। एलिफेंट भारत और मंगोलिया।
एक्वेरियम मालदीव्स और इंडिया के बीच में, गरुड़ भारत और फ्रांस, गरुड़ शक्ति इंडोनेशिया और भारत, संप्रति भारत और बांग्लादेश, मित्र शक्ति इंडिया और श्रीलंका, अजय वॉरियर भारत और फ्रांस के बीच में। एक मैं आपको और बता जायद तलवार एक्सरसाइज भारत और यूएई के बीच में, अबू धाबी में हुआ ये। कट लेस एक्सरसाइज, इसमें हमारे देश का आईएनएस तलवार यहाँ पे गया था, ठीक है। ये थी मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आई होप अपने वीडियो को देखा होगा ज़रूर। इसी के साथ करते हैं इसको ख़त्म। Happy Independence Day once again, thank you and have a nice day.